नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रॉपर keyword research करना क्यों ज़रूरी है, free keyword research tools कौन सा यूज़ करें, keywords की कैटेगरीज क्या क्या है, अगर आप बिगिनर हैं और आपका न्यू ब्लॉग है तो कौन सा कीवर्ड आपको सिलेक्ट करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हम बात करेंगे Step by Step. तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें, एक भी स्टेप मिस किए बिना। Welcome to the blogging Guru channel. मेरा नाम है मिलेश और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। दोस्तों, मैं इंस्टाग्राम पे बहुत एक्टिव हूँ, तो मैंने Instagram handle का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है, तो आप उस लिंक पे क्लिक कीजिए और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए और डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं। कुछ भी क्वेरी है तो उसमें मैं आपको डायरेक्ट आंसर दे सकता हूँ। तो दोस्तों, अभी हम डिटेल में सब सब चीज़ें बात करने वाले हैं। जैसे आज हम बात करेंगे प्रॉपर keyword research करना क्यों ज़रूरी है। तो कोई भी बिगिनर है, अगर नया ब्लॉग स्टार्ट कर रहा है तो उसने अगर अपना keyword research प्रॉपरली नहीं किया है तो उसका ब्लॉग को रैंक में, गूगल के अंदर रैंक में आने के चांस बहुत कम हो जाते हैं और अगर रैंक में आता है तो बहुत टाइम लगता है। उसके लिए उसको प्रॉपर keyword research करनी बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि 90% ट्रैफिक गूगल के अंदर जो टॉप 10 वेबसाइट्स है वो लेके जाती है, बाकी जो सेकंड पेज पे आती है वो 10% ट्रैफिक में उसका सब चांस होता है। तो दोस्तों, आपको आपकी वेबसाइट को पहले 10 पेजेस पे, पहले 10 टॉप 10 के अंदर लाने के लिए आपको प्रॉपर keyword research करनी पड़ेगी। तो वो कैसे करते हैं? तो अगर जो नया ब्लॉगर है, नया बिगिनर्स है, तो वो अगर प्रॉपर keyword research नहीं करेगा तो फिर उसके ब्लॉग के ऊपर ट्रैफिक नहीं आएगी और ट्रैफिक नहीं आएगी तो गिव अप कर देगा। तो मेहनत करेगा 3-4 महीने, उसके बाद में वो पूरा गिव अप कर देगा कि ये ट्रैफिक ही नहीं आ रहा है, तो फिर आगे मेहनत करने का कोई मतलब नहीं है। उसका पेशेंस लेवल जो है वो कम हो जाएगा और मोटिवेशन कम हो जाएगा। तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप प्रॉपर keyword research कीजिए और उसके बाद में अपना ब्लॉग लिखना स्टार्ट कीजिए ताकि वो जल्दी से जल्दी रैंक में आए और बहुत ही आसानी से रैंक में आए। तो वो मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाऊंगा कि कैसे keyword research की जाती है। दूसरा मैं आपको बताना चाहूँगा free keyword research tools. तो अभी मार्केट के अंदर Ahrefs है, सेमरश है, बहुत सारे पेड कॉस्टली टूल्स है जो मंथली हंड्रेड डॉलर्स तक चार्ज करते हैं। तो मैं ये जो टूल्स आपको सजेस्ट करने वाला हूँ बहुत ही ईजी, आसानी से आपके लिए keyword research करके देगा और आपको भी बहुत आसानी रहेगी। इसकी मदद से आप अपना जो ब्लॉग है उसको आसानी से आप गूगल के टॉप 10 के अंदर रैंक में लाने में बहुत ही यूज़फुल है। तो वो टूल्स कौन सा है मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा।
तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ कि keywords की कैटेगरीज क्या-क्या है। keywords दोस्तों दो तरीके के होते हैं, एक है शॉर्ट टेल keywords, दूसरा है लॉन्ग टेल keywords. तो शॉर्ट टेल keywords जनरली रहते हैं एक वर्ड्स या दो वर्ड्स के रहते हैं, जैसे मनी है, एजुकेशन है, वेट लॉस है। तो वैसे बहुत सारे जो शॉर्ट टेल keywords है उसको रैंक में लाने के लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट रहता है। तो उसके लिए आपकी वेबसाइट जो है उसका डी ए पी बहुत हाई होना चाहिए, अथॉरिटी बहुत हाई होनी चाहिए। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ऐसे शॉर्ट टेल keywords अभी तक अगर नए बिगिनर्स है, ब्लॉगर्स है, नए ब्लॉगर्स है तो वो उसको टच ना करें। तो उसके लिए बहुत सारी मेहनत लगती है और टाइम भी बहुत ज़्यादा देना पड़ता है, तो वो आप अवॉइड करें। तो दूसरा जो कैटेगरी है वो लॉन्ग टेल keywords. तो लॉन्ग टेल कीवर्ड की मदद से आप अपना ब्लॉग ब्लॉग को टॉप टेन के अंदर रैंक में लाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। वो कैसे वो कीवर्ड आपको आइडेंटिफाई करना है वो मैं प्रैक्टिकली मेरे लैपटॉप के अंदर आपको दिखाने वाला हूँ, Step by step पूरा प्रोसेस आपको दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप नए ब्लॉगर है और बिगिनर्स है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप शॉर्ट टेल keywords को अवॉइड करें फिलहाल अभी के टाइम के लिए, क्योंकि आपकी नई वेबसाइट है उसमें अथॉरिटी अभी तक बनी नहीं होगी। तो उसके लिए आपको लॉन्ग टेल keywords का ही यूज़ करें ताकि आपके ब्लॉग के ऊपर ट्रैफिक आना चालू हो जाए, आपको मोटिवेशन मिले। अदरवाइज अदरवाइज आप मेहनत करते रहेंगे लेकिन ट्रैफिक नहीं आएगा तो आप डीमोटिवेट होकर फिर गिव अप कर देंगे। तो दोस्तों आ, आ, आज के इस वीडियो के अंदर मैं प्रैक्टिकल आपको बताने वाला हूँ Step by Step पूरी चीज़ें। तो चलते हैं मेरे लैपटॉप की ओर।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि free keyword research tool के बारे में, तो वो है गूगल इटसेल्फ। गूगल की मदद से हम लोग free keyword research कर सकते हैं बड़ी आसानी से। तो आज हम स्टार्ट करते हैं। जैसे गूगल को हमने ओपन कर लिया है और गूगल के अंदर हम अभी एक कीवर्ड टाइप करेंगे जो है वेट लॉस। तो जैसे हम वेट लिखते हैं तो नीचे बहुत सारे आपको उनको आइडिया दिए रहते हैं। तो उसमें उसके बाद में सेकंड ऑप्शन सिलेक्ट किया है वेट लॉस। वेट लॉस जो है तो अभी हम उसके पास में जैसे क्लिक करेंगे तो weight loss tips at home, weight loss exercise, weight loss drinks, ये बहुत सारे ऑप्शन दिए रहते हैं। तो जैसे वेट लॉस डिनर है तो पूरा सारा लिस्ट आपके सामने रखा है। अभी हम पिक करेंगे weight loss tips at home, क्योंकि कई सारे लोग ऐसे हैं जिसको घर पे अपना वेट लॉस करना है, उसके लिए वो टिप्स के बारे में ढूंढते रहते हैं। तो अभी आप देख पा रहे हैं कि हमने क्लिक किया है weight loss tips at home, तो उसको भी हम थोड़ा और एक्सप्लोर करेंगे। उसके बाद में हमने जैसे क्लिक किया तो हमारे पास में और भी ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जैसे hindi में अभी how to lose weight naturally at home remedy, how to lose weight at home in seven days, how remedies for weight loss in two weeks, grandma home remedies for weight loss. अभी हम जैसे सिलेक्ट करेंगे how to lose weight at home without exercise. कई सारे लोग ऐसे हैं जिसको एक्सरसाइज के बिना ही अपना वेट लॉस करना है, तो इसमें आपको एक पर्टिकुलर क्वेरी को सर्च करना पड़ेगा, उसको आपको कीवर्ड बना के उसमें यूज़ करना पड़ेगा। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन हमको जो पसंद आ रहा है और जो सर्चेबल लग रहा है वो है how to lose weight at home without exercise.
तो कई सारे लोग ऐसे रहते हैं जिसको एक्सरसाइज नहीं करना है, दूसरे सारे जो आइडियाज़ है उसको यूज़ नहीं करना है, तो वो घर पे ही एक्सरसाइज करके अपना वेट लॉस करना चाहते हैं। तो अभी हमने उसके ऊपर क्लिक कर दिया है और गूगल में हम सर्च कर रहे हैं। तो जैसे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे कई सारे हमको उसके ऊपर ब्लॉग लिखे दिख, देखने को मिलेंगे और लोगों ने कई सारे उसके ऊपर क्वेश्चन भी जो आ, किए हैं वो भी हम अभी देख पा रहे हैं कि बहुत सारे क्वेश्चन भी लोग यहाँ पे कर रहे हैं वेट लॉस के रिलेटेड। तो आपका जो ब्लॉग है उसके अंदर आपको ये सब क्वेश्चन भी इंक्लूड करने रहेंगे। तो अभी जैसे मैं आपको बताना जा रहा हूँ कि जो क्वेश्चन है वो हम कैसे एड्रेस कर सकते हैं पर्टिकुलर क्वेरी को, क्योंकि ये अभी देखिए पीपल ऑल्सो आस्क फॉर, ये बहुत सारे क्वेश्चन है जैसे how can I lose twenty pounds in a month without exercise, how can I lose weight naturally, how can I lose ten pounds in a week without exercise, how can I reduce my belly fat without exercise. तो पहला जो ऑप्शन है जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि how can I lose twenty pounds in a month without exercise. अभी लोग ऐसा भी सर्च करें कि एक महीने के अंदर मैं ट्वेंटी पाउंड्स एक्सरसाइज के बिना कैसे लूज़ कर सकूं, तो वो एक आपको ध्यान में रखना है। इस तरीके से आप अपना keyword research प्रॉपरली कर सकते हैं। तो ऐसे कई सारे जैसे ऑप्शन दे दिए रहते हैं, जैसे how can I lose weight naturally, किसी लोगों को विदाउट एक्सरसाइज नेचुरली अपना वेट लॉस करना है उसके बारे में जानकारी चाहिए। How can I lose ten pounds in a week without exercise, तो वैसे भी क्वेरी रहते हैं। तो जैसा मैंने बताया पहला जो है how can I lose twenty pounds in a month without exercise, how can I lose weight naturally, लोगों को नेचुरली वेट लॉस करना है। फिर आता है how can I lose ten pounds in a week without exercise, exercise के बिना एक हफ्ते में टेन पाउंड्स कैसे लूज़ करना है। How can I reduce my belly fat without exercise, exercise के बिना उसको काम अपना वेट कम करना है। सात दिन में लोगों को घर पे ही कम करना है। How can I lose tummy fat fast, fast कैसे उसको कम किया जाए वेट को। तो ये सभी सारे क्वेश्चन है उसको भी आपको इंक्लूड करना है अपने ब्लॉग के अंदर, ताकि आप सर्च में आए और आपका जो ब्लॉग है वो आगे बढ़े। अभी जैसे हम एकदम से नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो बहुत सारे अदर keywords भी हमको यहाँ पे मिल मिल जाते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इतने सारे keywords हैं नीचे, तो ये keywords आप जो है आपके टाइटल के अंदर यूज़ कर सकते हैं। जैसे how to lose weight fast without exercise in a month, exercise के बिना फास्ट वेट कैसे लूज़ करें, तो ये लोग जानना चाहते हैं। Ten K G in a one month without exercise, वो भी लोग जानना चाहते हैं। तो वैसे बहुत सारे आपके पास में कीवर्ड यहाँ पे आ जाते हैं। तो इस तरीके से आप अपना कीवर्ड जो है उसका रिसर्च कर सकते हैं गूगल की मदद से। और इसके बाद में मैं बहुत सारे आपको फिर Next Video के अंदर बताने वाला हूँ कि एडवांस keyword research कैसे करें। तो thank you very much for seeing this video. धन्यवाद।